हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लोग पढ़ेंगे Trigonometry इक्वेशन को सॉल्व करने के तरीके, ठीक है। तो Trigonometry इक्वेशन का जो बिल्कुल लास्ट स्टेप होता है, जहाँ पे हम लोगों को सॉल्यूशन लिखना होता है, वो अभी तक हम लोगों ने देख लिया है। मतलब हम लोगों ने पूरी बिल्डिंग का फाउंडेशन, मतलब Trigonometry इक्वेशन का बेसिक हम लोगों ने सीखा है अभी तक। तो अब हम लोग देखेंगे मेन Trigonometry इक्वेशन को सॉल्व करने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, ठीक है। तो उसमें से सबसे पहला मेथड है फैक्टराइजेशन। फैक्टराइजेशन मतलब तो तुम लोग समझते हो, जैसे कि मान लो कोई इक्वेशन लिखी है, जैसे x square minus five x plus six is equal to zero, तो इसको फैक्टराइज करके लिखने का मतलब क्या है, x minus three x minus two लिख दिया है ना। ऐसा फैक्टर करके करने के बाद क्या हो जाता है, एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, एक्स माइनस टू बराबर जीरो, तो एक्स बराबर थ्री, एक्स बराबर टू। उसी तरीके से हम लोग इस, देखो ये यहाँ पे हम लोगों के पास एक एग्जाम्पल है, इस इक्वेशन को भी हम लोगों को सॉल्व करना है। और यहाँ पे हम फैक्टराइजेशन मेथड से इस इक्वेशन को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम कैसे इसके फैक्टर बना सकते हैं। तो देखो ये वन, ये क्या होता है, sine square x right hand side वाला one minus cos square x, जहाँ से हम one plus cos x factor बना सकते हैं। तो देखो लेफ्ट वाला वैसा ही रहने देता हूँ मैं, two sine x minus cos x, ठीक है, और इंटू के अंदर क्या लिखा हुआ है, वन प्लस कॉस एक्स बराबर हम लोग लिख सकते हैं साइन स्क्वायर को कॉस में कन्वर्ट करके one minus cos square x, ठीक है। तो ये हम, ये तुम लोगों को देखना है कौन सा क्वेश्चन फैक्टराइजेशन से करना है और कौन सा क्वेश्चन कौन से मेथड से करना है, तो ये प्रैक्टिस से समझ में आएगा। तो जैसे two sine x minus cos x ये ऐसे रहने देते हैं और इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस कॉस एक्स। अब देखो राइट हैंड साइड के अंदर one minus cos square x है, उसको हम लिख सकते हैं one minus cos x one plus cos x, तो इसको फैक्टर करके लिख देते हैं हम लोग वन प्लस कॉस एक्स, है ना, और यहाँ पे माइनस हो जाना चाहिए, एक मिनट करते हैं हम लोग उसको, वन माइनस कॉस एक्स बराबर जीरो। देखो ये पूरा का पूरा क्या था, one minus cos square x, right में था लेफ्ट में आ गया, इसलिए इसको क्या बना देना चाहिए हम लोगों को, यहाँ पे माइनस बनाना चाहिए। अब देखो यहाँ पे वन प्लस कॉस एक्स और ये one plus cos x common आ रहा है, तो one plus cos x common ले रहे हैं हम लोग, फैक्टर बनाना चाह रहे हैं, तो उसी तरीके से हमारी अप्रोच होनी चाहिए। तो आगे क्या होगा, two sine x minus cos x और यहाँ से क्या बचेगा, minus one minus cos x, यहाँ से क्या बचेगा, minus one minus cos x, क्योंकि वन प्लस कॉस एक्स तो हम लोगों ने कॉमन ले लिया, बराबर जीरो। बराबर के अंदर क्या चल रहा है हम लोगों का, जीरो। ओके, तो यहाँ से इस वाले पोर्शन को हम लोग डिलीट कर देते हैं, बराबर में जीरो है ही सही, ठीक है। अब देखो ये, ये क्या हो जाएगा, माइनस वन यहाँ पे है और प्लस कॉस एक्स है, तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं वन प्लस कॉस एक्स और वन प्लस कॉस एक्स तो है ही सही। उसके बाद ये क्या हो जाएगा, साइन यहाँ पे अकेला है तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं two sine x, two sine x, यहाँ पे ये माइनस कॉस एक्स है और ये प्लस कॉस एक्स हो जाएगा जो कट जाएगा, और यहाँ पे बचेगा माइनस वन बराबर जीरो। अब देखो यहाँ पे हम लोगों के पास दो बातें आ रही है, एक तो आ रहा है वन प्लस कॉस एक्स बराबर जीरो, तो वन प्लस कॉस एक्स बराबर जीरो से कॉस एक्स तो हो जाएगा हमारा कितना, माइनस वन, और दूसरी तरफ क्या हो जाएगा two sine x minus one, two sine x minus one बराबर जीरो, तो इससे हम लोग लिख सकते हैं sine x is equal to one by two. अब देखो cos x is equal to minus one है ना, ये हम लोग बिल्कुल पहले LECTURE में Trigonometry इक्वेशन के पहले LECTURE में ये सच सीख चुके हैं कि x is equal to हम लोग यहाँ से क्या लिख सकते हैं इधर से, है ना। तो cos x is equal to minus one क्या होता है, हम लोग इसको लिख सकते हैं cos x is equal to cos pi, क्योंकि माइनस वन किसमें वैल्यू होती है, कॉस पाई की वैल्यू होती है, या फिर इसको डायरेक्ट भी लिखा जा सकता है कॉस पाई माइनस वन होता है, कॉस थ्री पाई माइनस होता है, मतलब ओड पाई। तो हम क्या लिख सकते हैं x, x is equal to two n plus one into pi. अब यहाँ से हम लोग क्या सॉल्यूशन लिखेंगे, इधर से हम लोगों को आंसर लिखना चाहिए x is equal to sine x is equal to sine pi by six है वो, तो ये क्या हो जाएगा n pi plus minus one की power n pi by six. तो यहाँ पे बीच में हमें क्या लगाना पड़ेगा और, मतलब ये आंसर और ये आंसर दोनों का क्या यूनियन हमारा आंसर होगा फाइनली x की वैल्यू, तो n belongs to क्या हो जाएगा z, ठीक है। तो अभी तक हम लोग जो इक्वेशन सॉल्व कर रहे थे उसके अंदर सिर्फ या तो ये आ रहा था या फिर sine x is equal to one by two आ रहा था। अब हम लोगों ने फैक्टर किए तो जो छोटी छोटी इक्वेशन पहले आ रही थी वो अब फैक्टराइजेशन फॉर्म में आएगी यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया हम लोगों का फर्स्ट मेथड, फैक्टराइजेशन मेथड। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं sum to product, sum to product. तो देखो हम लोगों ने Trigonometry के अंदर सीखा था product to sum and sum to product change करना। हम लोगों ने क्या सीखा था, sum to product and product to sum, यहाँ पे हम लोगों ने चेंज करना सीखा था। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन किस तरीके से लिखा हुआ है, sine five x plus sine three x plus sine x बराबर जीरो, ठीक है, एंड एक्स की वैल्यू जीरो से पाई बाई टू के बीच में, तो एक्स बराबर हमारा क्या होना चाहिए ये हम लोगों को बता देना है। ओके, तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले क्या कर लेते हैं, ये साइन फाइव एक्स और साइन एक्स को लेफ्ट में रखते हैं और साइन थ्री एक्स को राइट में ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि देखो हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला अगर लगाएँगे sine alpha plus sine beta का, तो वो क्या हो जाएगा two sine alpha plus beta by two cos alpha minus beta by two, तो वो फॉर्मूले से यहाँ पे फैक्टर बन जाएँगे, ठीक है। तो देखो इसको मैं लिख सकता हूँ sine five x plus sine x बराबर क्या लिखा जा सकता है इसको, माइनस साइन थ्री एक्स। अभी देखो ये माइनस साइन थ्री एक्स है ना, ये लेफ्ट में भी बन सकता है। वो कौन से वाले फॉर्मूले से बन जाएगा, हम लोग जानते हैं कि sine C plus sine D क्या होता है। Sine C plus sine D का क्या फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था, two sine C plus D upon two into cos C minus D upon two, ठीक है। तो ये साइन फाइव एक्स और एक्स है, तो ये कितना हो जाएगा two sine Five x plus x upon two तो ये हो जाएगा हमारा three x into sine five x minus x upon two तो ये हो जाएगा sine four x upon two मतलब साइन टू एक्स बराबर में क्या चल रहा है? माइनस साइन थ्री एक्स अब लेफ़्ट में से और राइट में से साइन थ्री एक्स को उड़ाना नहीं है, ऐसे ही कट नहीं कर देना है। हम लोग कभी भी किसी भी Trigonometry इक्वेशन में इस तरीके से लेफ़्ट और राइट में कट नहीं करेंगे। अगर हम वो कट कर देते हैं, इसका मतलब हम ऐसा बता रहे हैं कि वो can not be equal to zero है। तो sine three x not equal to zero ऐसा कहीं लिखा हुआ तो है ही नहीं। तो हम लोगों को क्या लेना होगा, यहाँ से साइन थ्री एक्स कॉमन लेना होगा। तो साइन थ्री एक्स हम लोग कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पे क्या बचेगा, two sine two x plus one, क्योंकि minus sine three x left में आके प्लस वन हो जाएगा, बराबर ज़ीरो। अब देखो यहाँ पे फैक्टर हो गया हमारे, है ना, लास्ट में तो फैक्टर ही होते हैं, साइन थ्री एक्स बराबर ज़ीरो। अब हम लोग यहाँ से क्या लिख सकते हैं, साइन थ्री एक्स बराबर ज़ीरो और साइन टू एक्स बराबर साइन टू एक्स बराबर माइनस वन बाई टू। तो ये हम लोगों का एक्सप्रेशन आया और यहाँ तक आ जाने से पहले ही हम लोगों का मेथड जो है वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इस इक्वेशन को अगर हम लोगों को आगे सॉल्व करना है तो उसके लिए देखो क्या करेंगे हम लोग, साइन थ्री एक्स बराबर ज़ीरो से तो हम लोग लिख सकते हैं थ्री एक्स बराबर एन पाई, थ्री एक्स बराबर एन पाई अगर हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे, साइन थ्री एक्स बराबर एन पाई। तो एक यहाँ पे थोड़ी सी कुछ गड़बड़ हो गई, देखो ये कॉस होता है यहाँ पे ना, तो यहाँ पे भी हम लोगों को क्या लिखना चाहिए था, ये कॉस लिखना चाहिए। तो यहाँ पे भी ये कितना हो जाएगा, कॉस होना चाहिए, ठीक है, कॉस। तो ये कितना चेंज हो जाएगा, sine cos, sine C plus sine D का क्या फॉर्मूला होता है, टू साइन कॉस। तो यहाँ पे हम लोगों का क्या लिखना चाहिए था, cos five x minus x upon two, मतलब यहाँ पे टू एक्स होता। यहाँ पे भी कितना हो जाता है, two cos two x plus one. तो ये जो कॉस टू एक्स है ये किसकी वैल्यू है, कॉस टू एक्स की वैल्यू है, cos two x is equal to minus one by two. तो three x is equal to यहाँ से हम लोग क्या लिखेंगे, n pi, x is equal to हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से एन पाई अपॉन थ्री। और राइट हैंड साइड में कितना हो जाएगा, cos x is equal to minus one by two. तो cos x is equal to minus one by two मतलब हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से कॉस टू एक्स बराबर माइनस कॉस, ये वन बाई टू है तो वो किसकी वैल्यू होती है, कॉस पाई बाई थ्री की, और माइनस कॉस एक्स बराबर कितना होता है, cos pi minus pi by three, तो वो हो जाना चाहिए टू पाई बाई थ्री। तो हम लोग यहाँ पे इसका आंसर क्या लिख सकते हैं, कॉस टू एक्स बराबर cos two pi by three, क्योंकि कॉस पाई माइनस एक्स क्या होता है, माइनस कॉस एक्स। तो यहाँ से टू एक्स का आंसर कितना हो जाएगा, टू एन पाई प्लस और माइनस अल्फा, जो कि है टू पाई बाई थ्री। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू को डिवाइड कर दो तो x is equal to divide कर देंगे तो ये हो जाएगा n pi plus minus pi upon three, n pi plus minus pi upon three. ये हम लोगों की किसकी वैल्यू हो जाएगी, कॉस टू एक्स बराबर माइनस वन बाई टू वाली इक्वेशन से। अब अगर मान लो एक्स की वैल्यू जीरो से पाई बाई टू के बीच में, तो यहाँ पे एन बराबर रख रख के देख लो, तो रखने से हम लोगों का वो सोल्यूशन मिल जाएगा जो हम लोगों को चाहिए, ठीक है। अब देखो ऐसा का ऐसा एक और क्वेश्चन है हम लोगों के पास यहाँ पे, cos three x plus sine two x minus sine four x बराबर zero, cos three x plus sine two x minus sine four x बराबर जीरो। अब देखो यहाँ से हमें वन टू टू थ्री या वन थ्री में से कोई भी दो सेलेक्ट करने हैं और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हम लोगों को क्या लगाना है, फॉर्मूला अप्लाई करना है। ओके, तो देखो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर मैं इन दोनों में फॉर्मूला लगाता हूँ तो देखें ये कितना हो जाएगा, sine C minus sine D, है ना। तो sine C minus sine D का क्या फॉर्मूला होता है, sine C minus sine D का फॉर्मूला, तो ये हो जाता है two cos sine, two cos C plus D upon two into sine C plus D upon two, ठीक है। तो देखो कॉस थ्री एक्स वैसा का वैसा ही रहेगा, है ना, कॉस थ्री एक्स वैसा का वैसा ही है। आगे वाले में हम लोग क्या लगा सकते हैं, फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो ये कितना हो जाएगा हम लोगों का, sine two x minus sine four x को अगर हम लोग कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा two cos plus two cos two x plus three x upon ओ two x plus four x upon two मतलब सिक्स एक्स अपॉन टू, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स। फिर अगला हम लोग क्या लिखेंगे, sine C minus D by two, यहाँ पे क्या हो जाता है C minus D upon two, तो ये two x minus four x मतलब minus two x upon two, तो ये कितना हो जाएगा माइनस एक्स बराबर जीरो। अब यहाँ पे से कॉस थ्री एक्स कॉमन आ रहा है, तो कॉस थ्री एक्स हम लोगों ने कॉमन ले लिया, तो कॉस थ्री एक्स कॉमन आया तो कितना आया one minus two sine x बराबर जीरो। तो यहाँ से हम लोगों के पास आया कॉस थ्री एक्स बराबर जीरो, और हम लोग लिख सकते हैं साइन एक्स बराबर वन बाई टू या one minus two sine x बराबर जीरो। तो one minus two sine x बराबर जीरो होने से यहाँ से साइन एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी one by two. Sine x is equal to one by two मतलब हम लोग साइन एक्स बराबर क्या लिख सकते हैं, साइन पाई बाई सिक्स। तो यहाँ से हमारा एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी n pi plus minus one की पावर एन पाई बाई सिक्स। यही फॉर्मूला होता है, यही याद रखना है। Sine something is equal to sine something होने पर एक्स इज इक्वल टू मतलब समथिंग इज इक्वल टू हम क्या लिखते हैं n pi plus minus minus one की पावर एन पाई बाई सिक्स। अब कॉस थ्री एक्स बराबर जीरो, तो थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, कॉस थीटा बराबर जीरो होने पे थीटा बराबर two n plus one pi by two लिखते हैं, तो ये कितना हो जाएगा two n plus one into pi by two. तो थ्री को डिवाइड कर दो, एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा pi by six two n plus one, और बीच में क्या लगा दो और, तो हमारे ये वाले आंसर हो गए। या तो एन की वैल्यू लेफ्ट, लेफ्ट साइड में रख दो या एन की वैल्यू कहाँ पे रख दो, राइट हैंड साइड के अंदर रख दो। तो अभी हम लोगों ने क्या देखा, सम से प्रोडक्ट में चेंज करना है ना। अब देखो प्रोडक्ट टू सम भी चेंज करना हो सकता है, उस तरीके से भी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। This is the next method to solve the trigonometry equation, product to sum. यहाँ पे देखो sine five x sine three x, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है sine six x cos two x, मतलब लेफ्ट में भी मल्टीप्लीकेशन है, राइट में भी मल्टीप्लीकेशन है, और इस मल्टीप्लीकेशन को हम लोगों को चेंज करना है सम या सब्ट्रैक्शन के अंदर, ठीक है। तो हम लोगों को यहाँ क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, the number of solution of the equation sine five x cos three x is equal to sine six x cos two x in the interval zero to pi, है ना। तो ये JEEMAIN में आया हुआ क्वेश्चन है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोगों को क्या कर लेना चाहिए, टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेना चाहिए। क्या कर लेना चाहिए, टू से मल्टीप्लाई डिवाइड। तो ये कितना हो जाएगा, देखो two sine five x cos three x is equal to, इधर भी टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये कितना हो जाएगा sine six x cos two x. तो देखो यहाँ पे क्या है साइन कॉस और यहाँ पे भी क्या है साइन कॉस। तो टू साइन कॉस अभी अभी हम लोगों ने देखा, देखो किसके फॉर्मूले में आया था, टू साइन कॉस इस वाले के फॉर्मूले में आया था। तो यहाँ से हम लोग इसको ऐसा लिख सकते हैं sine A plus B plus sine A minus B. तो ये क्या हो जाएगा हम लोगों का sine A plus B plus sine A minus B से साइन एट एक्स। तो ये कितना हो जाएगा हमारा sine eight x plus sine five x minus three x कितना हो जाएगा टू एक्स। और बराबर में हम लोग क्या लिख सकते हैं sine eight x plus sine four x. अब देखो लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड के अंदर हम लोगों के पास क्या अवेलेबल है साइन एट एक्स, तो वो मल्टीप्लाई होके कट हो कट जाएगा। तो हमारे पास रिमेनिंग क्या बचेगा sine two x is equal to sine four x. तो ये क्या हो जाएगा साइन टू एक्स बराबर साइन फोर एक्स, ठीक है। तो इस इक्वेशन को हम कैसे लिख सकते हैं sine four x minus sine two x बराबर जीरो। अब चाहो तो इसको फैक्टराइज कर लो साइन फोर एक्स को, साइन फोर एक्स को भी फैक्टर करके तुम क्या लिख सकते हो two sine two x cos two x, या फिर इसके अंदर दोबारा से वही फॉर्मूला लगा दो sine C minus sine D का। तो sine C minus sine D का फॉर्मूला लगाओगे तो ये क्या हो जाएगा टू कॉस साइन, क्या हो जाएगा टू कॉस साइन, तो ये हो जाएगा two cos three x into sine four minus two मतलब टू, टू बाय टू कितना हो जाएगा x is equal to zero, ठीक है। तो ये हो गया हमारा two cos three x, two cos three x into sine x बराबर जीरो। तो यहाँ से हम लोग दो बातें लिख सकते हैं, या तो साइन एक्स बराबर जीरो और यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं कॉस थ्री एक्स बराबर जीरो। पर देखो हमें आंसर किस इंटरवल के अंदर लाना है जीरो से पाई, मतलब एक्स जो है वो जीरो से पाई के बीच में है, ठीक है। तो साइन एक्स बराबर जीरो, साइन एक्स बराबर जीरो कहाँ कहाँ होता है जीरो से पाई के बीच में। तो इधर से हम लोग दो आंसर ले सकते हैं एक्स बराबर जीरो और पाई, क्योंकि देखो एन पाई होता है, एन बराबर जीरो रखेंगे तो जीरो मिलेगा, एन बराबर वन रखेंगे तो कितना हो जाएगा पाई, एन बराबर टू रखेंगे तो टू पाई आएगा जो जीरो से पाई इंटरवल से बाहर चला जाएगा। अब cos three x is equal to zero है, क्या है cos three x is equal to zero है, तो cos three x is equal to zero वाले केस में हम लोगों को क्या लिखना चाहिए, यहाँ पे वैसे three x is equal to लिखना चाहिए था हम लोगों को two n plus one into pi by two. तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाता देखें two n plus one pi by six. तो सबसे पहले एन इज इक्वल टू यहाँ पे वैल्यू पुट करते जाओ। तो इधर जैसे मान लो मैंने एन बराबर जीरो रखा तो एक्स की कितनी वैल्यू मिलेगी पाई बाई सिक्स, ठीक है। यहाँ पे भी तुम एज्यूम कर सकते थे कि x is equal to तुमने क्या रखा, एन पाई, और एन पाई के अंदर एन इंटीजर है, जीरो प्लस वन रखेंगे तो हमारे पास जीरो और पाई आ जाएगा, जो गिवन इंटरवल के अंदर आंसर इंक्लूड है, है ना। इसी तरीके से मान लो n is equal to one रखा जाता है तो x is equal to कितना आएगा, two plus one, three pi by two, मतलब ये कितना हो जाएगा pi by two. N is equal to three रखने पे कितना आएगा, थ्री इंटू टू, मतलब ये कितना हो जाएगा six, six plus one seven, seven pi by six. पर सेवन पाई बाई सिक्स हम लोग कंसिडर नहीं करेंगे। सेवन पाई बाई सिक्स क्यों नहीं कंसिडर करेंगे हम, क्योंकि सेवन पाई बाई सिक्स जो है वो पाई इंटरवल से क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, है ना। N is equal to two भी रखना था हम लोगों को, n is equal to two भी रख लेते हैं, तो n is equal to two पे ये कितना हो जाएगा, x is equal to five pi by six. तो देखो ये हमारा आंसर के अंदर है, ये इंटरवल में है, ये भी इंटरवल में है, पर जैसे n is equal to three रखा तो x is equal to कितना आ गया, सेवन पाई बाई सिक्स, जो इंटरवल के अंदर नहीं है। जैसे यहाँ पे n is equal to अगर तुम टू रख देते तो ये कितना हो जाता है, टू पाई, उसको हम इंक्लूड नहीं करते। तो फाइनली अगर वो ऐसा पूछता कि how many solution of this given equation in the interval, तो x belongs to zero से पाई के बीच में हमारे पास x की ये ये वैल्यू है, क्या क्या आई देखो, जीरो मिला हम लोगों को, पाई बाई सिक्स मिल रहा है, पाई बाई टू है, सेवन पाई बाई सिक्स है, और क्या है पाई। तो one two three four five, five values in interval zero to pi which satisfying the given trigonometry equation. तो देखो ये क्या बोल रहा है, नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा किस तरीके से देना है, हमें नंबर ऑफ सॉल्यूशन में देना है। तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन यहाँ पे इस इक्वेशन के अंदर हमारे पास कितने आ गए हैं, नंबर ऑफ सॉल्यूशन इस गिवन इक्वेशन के हैं फाइव। ओके, चलो नेक्स्ट कैटेगरी भी हम लोग कवर कर लेते हैं, यूज ऑफ क्वाड्रेटिक फार्मूला, है ना। तो Trigonometry इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन को भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन किस तरीके से देखो, two cos square x plus four cos x is equal to three sine square x. तो देखो कहीं कॉस है कहीं साइन है, तो इस पूरी इक्वेशन को या तो साइन में कन्वर्ट कर लो या कॉस में। तो अगर मैं साइन में कन्वर्ट करना चाहूँगा तो यहाँ पे मुझे अंडर रूट का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि देखो मैं जानता हूँ sine square x plus cos square x is equal to कितना होता है वन। तो देखो स्क्वायर होता है ना कॉस स्क्वायर एक्स, उसको मैं नॉर्मली चेंज कर लेता हूँ one minus sine square x. अगर मुझे कॉस को चेंज करना है तो मैं लिख सकता हूँ one minus sine square x. तो it will be very easy to convert sine square into cos square x as compare to cos x into sine x, ठीक है। तो अगर मैं इस साइन को कॉस स्क्वायर में कन्वर्ट कर लेता हूँ तो पूरी की पूरी इक्वेशन कॉस में आ जाएगी। फिर जो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वैसा हम कुछ कर सकते हैं। तो देखो ये क्या है, two cos square x plus four cos x बराबर three into one minus cos square x, तो three minus three cos square x ऐसा हम कुछ लिख सकते हैं। अब देखो ये तो हो गया थ्री यहाँ पे थ्री कॉस स्क्वायर एक्स है और यहाँ पे टू कॉस स्क्वायर एक्स है, तो लेफ्ट में जाके ये कितना हो जाएगा फाइव कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है, plus four cos x minus three बराबर जीरो। अब अगर फैक्टर हो सकते हैं तो कर लेंगे हम इस इक्वेशन का, जैसे थ्री और फाइव को मल्टीप्लाई करने पे आ रहा है फिफ्टीन, अब फिफ्टीन के ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिससे फोर हो जाए, तो ऐसा तो कोई दिमाग में आ नहीं रहा है, ठीक है। तो इस इक्वेशन को हम आगे तो सॉल्व नहीं कर सकते, तो एक काम करते हैं, हम लोग कॉस एक्स को कुछ कुछ मान लेते हैं। कॉस एक्स को मैंने मान लिया सपोज करो टी, तो ये इक्वेशन कैसी हो जाएगी five t square plus four t minus three बराबर जीरो। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का क्या फॉर्मूला होता था, minus b plus minus under root b का स्क्वायर मतलब फोर का square minus four a c, b square minus four a c, a कितना है फाइव और सी कितना है हमारे पास minus three, divide by two into a, मतलब टू इंटू कितना हो जाता है नीचे फाइव हो जाएगा, तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा और यहाँ पे फोर किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा फिफ्टीन से। तो इस इक्वेशन को थोड़ा सा हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, देखो हमारे पास ऊपर सिक्सटीन प्लस कितना हो जाएगा ये सिक्सटी, तो मतलब वो हो जाएगा सेवेंटी नाइन के आसपास। या फिर एक काम करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं टू को यहाँ से अंडर रूट से निकाल लेते हैं फोर को, तो ये टी बराबर हम लोग क्या लिख पाएंगे, इससे क्या सॉल्व करना थोड़ा सा आसान रहेगा। तो हम इसको लिख सकते हैं minus two plus minus four का स्क्वायर था, एक फोर कम हो गया, प्लस फाइव इंटू ये कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, मतलब यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं फिफ्टीन लिख सकते हैं, और डिवाइड बाई कितना है फाइव। तो t की वैल्यू, t हमारे पास क्या था कॉस एक्स था, तो कॉस एक्स की वैल्यू दो आ रही है, एक आ रही है minus two plus under root nineteen upon five और दूसरी आ रही है cos x is equal to minus two minus nineteen upon five. अब देखें अंडर रूट सिक्सटीन होता तो फोर होता, अंडर रूट नाइनटीन लगभग लगभग फोर पॉइंट सेवन या फोर पॉइंट सिक्स होगा, तो फोर पॉइंट समथिंग और टू अगर हम ऐड करते हैं तो ये कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट समथिंग। जो ये वैल्यू जो है कितनी हो जाएगी लेस देन माइनस वन हो जाएगी, तो कॉस एक्स जो है वो लेस देन वन होता नहीं है, तो इस वाली वैल्यू को हम लोगों को क्या करना पड़ेगा रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो लेफ्ट वाली वैल्यू हम लोग सिर्फ लेंगे, तो लेफ्ट वाली वैल्यू अगर हम लोग लेंगे यहाँ से तो x is equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ से cos inverse under root nineteen minus two upon five, ये वैल्यू माइनस वन से वन इंटरवल के अंदर हम लोगों को अवेलेबल है, ठीक है। तो ये तो हमारे पास कितना किसका सॉल्यूशन आया, एक्स का सॉल्यूशन आया है अभी हम लोगों के पास, ठीक है। तो अगर मैं इक्वेशन लिखूँ cos x is equal to minus two plus under root nineteen upon five, तो इसको मैं क्या मान लेता हूँ कॉस अल्फा मान लेता हूँ, इस पूरे को मैं मान लेता हूँ कॉस अल्फा। तो इस इक्वेशन को हम लोग कैसे लिख पाएंगे cos x is equal to cos alpha, तो x is equal to क्या लिख सकते हैं हम लोग, अगर cos something is equal to cos something होता है तो आंसर क्या होता है हमारा two n pi plus minus alpha, और वही जो है यहाँ से अल्फा हमारे पास कॉस इनवर्स के फॉर्म में है, तो x is equal to answer क्या हो जाएगा, two n pi plus minus cos inverse under root nineteen minus two upon five, ठीक है। तो ये था हम लोगों का Trigonometry इक्वेशन को सॉल्व करने के अलग-अलग चार मेथड। अब नेक्स्ट LECTURE के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे a sin x plus b cos x बराबर c टाइप की Trigonometry इक्वेशन को सॉल्व करना, ठीक है।